हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Technical Service. आप इस वीडियो में सीखेगा double door fridge है वो ऑन नहीं हो रहा है, डेड है, लाइन नहीं आ रहा है। चलिए चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है। देखिए लाइन नहीं आ रहा है उसमें। चलिए चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है। स्क्रू खोल लीजिए, वो भी खोल लीजिए। चलिए खोल लीजिए इसका कवर। देखिए पीसीबी ये ख़राब है, ये power control board high voltage के कारण ये शॉर्ट कर हो गया है, इसलिए वो ऑन नहीं हो रहा है फ्रिज। चलिए इसको चेंज करते हैं। क्लिप निकाल लीजिए। हाई वोल्टेज के कारण ये शॉर्ट होता है और जब भी शॉर्ट होगा तो फ्रिज में लाइन नहीं बताएगी, ये डेड होगा। और हो सके ये इन्वर्टर पीसीबी भी साइड में जो पीसीबी है वो भी ख़राब होता है, ये इन्वर्टर पीसीबी वो पर इसमें इन्वर्टर पीसीबी सही है इसलिए चेंज नहीं किया है, ख़राब रहता तो चेंज करते। इसमें मेन पीसीबी ख़राब है, पावर कंट्रोल बोर्ड ये ये पीसीबी ख़राब है। देखिए ओरिजिनल है Samsung का। इसका घाट बना हुआ रहता है, क्लिप में बैठाना पड़ता है इसको। ये देखिए क्लिप में बैठाना होगा, ये बैठ गया। चलिए चलिए क्लिप लगाते हैं। <clears throat> अच्छा से क्लिप लगाइए, लूज नहीं होना चाहिए।
ये बैठ गया, सब क्लिप भी लग गया। एक बार चेक कर लेते हैं, वायर को भी बैठा लेते हैं। चलिए ऑन करते हैं इसको, ऑन करके देखते हैं ऑन हो रहा है कि नहीं। देखिए ये ऑन हो गया। पीसीबी ख़राब था, पावर कंट्रोल बोर्ड ख़राब था। देखिए देखिए कंप्रेसर भी चलने लगा है वो। ये देखिए देखिए इन्वर्टर पीसीबी में रेड बत्ती भी जल रहा है। इसका कवर लगा लेते हैं। ये <clears throat> ऊपर से बैठाना पड़ता है। टाइट कर लीजिए तीन स्क्रू। आपको वीडियो अच्छी लगी तो like and subscribe and share.